राजनीत और आंत्रिक संवच और समझ का विश्य है और मुझे लगता है कि कॉंग्रेस की लीडर्शिप अपने नेताओं के उठाए सवालों को समझेगी और हम लोग इस विचार से पूर्ण सहमत हैं कोई भी सरकार हो उसमें पीड़े सोशिद वंचिद वर्क के उन नेताओं को जो रिजनल और पिछले पीड़े वर्कों की अपेक्षाओं को आशाओं को रिप्रेजेंट करते हैं उनको मुझा मिलना चाहिए बाकी कांग्रेस का आंत्रिक विश्य है वो निश्य तोर पे इसक पार्टी की और उनके सयोगियों की दिल्ली की सरकार से सब लोग सीख रहे हैं कि किस तरह एजेंसियों को प्रियोग किया जाए और ये प्रियोग चुनाव के पास आने पे और तेज हो जाता है इससे बाज आना चाहिए और एक ऐसी विवस्ता बननी चाहिए जिससे की अजयतिक कारणों से नहीं फसाना चाहिए इस बारे में कोई न कोई राष्टी इस्तर पर और बड़े नेताओं को सब दल को मिलके विचार करना चाहिए क्योंकि चुनाव आते ही एजेंसियों को फास्ट करके चुनाव को प्रवावित करना ये गलत प्रमपर आये और मिम मिम राष्ट अद्याक्ष ब्रस हम लोग और आपना सैयोग आर्थिक राजनियतिक को डिसकới करें को ये सामाने बात है और बहुत सरे और भी देशों के राष्ट अध्यक्ष एक दूसरे से मिलेंगे और चर्चा करेंगे हम लोग भी विपर्श को बी इंतजार है कोई सकारात्मक निरने आता है कर को ऐसा समझोता होता है जिससे देश की आर्थिक समाजिक परिस्तितियों में कोई सकारात्मक बदलाव आएगा तो हम लोग उसके इंतिजार में हैं और देखते हैं कि मुलाकात के बाद नतीजा क्या आता है गोसी का चुनाव कहने को तो एक विधान सवा का चुनाव था लेकिन इस चुनाव पर पूरे देश की नजर थी और जिस तरीके से घोसी के रिजल्ट को लेके पूरे देश में परत्कियां आई हैं चुनाव तो साथ विधान सवा में हुए थे लेकिन घोसी को लेके पूरे देश की राजनेतिक दलों ने परत्किया किया है क्योंकि यह टेस्ट केस था कई हमारे सयोगी छोड़ की चले होना है और बहुत लोगों सारे लोगों की यह नजर है कि अगर इंडिया एलाइंस यहां बच्छा करता है तो इससे देश की राजनीत में आने वाले समय में दिल्ली में बदलाव का रास्ता उतर पदेश से जाता है और जिस बड़े मार्जिन से एक तरफा इंडिया की आशाएं जागी है इसलिए राश्ती इस तर पर हर किसी की इस सुनाव पर नजर थी